नमस्ते दोस्तों आज हम आपको औरतों की बुर कितनी गहरी होती है के बारे में जानकारी देने वाले हैं बहुत सारे नौजवान लड़कों को और पुरुषों को यह सवाल अक्सर आता ही है औरत की बुर औरत की बुर बहुत सारे शादी शुदा पुरुशों को तो यह सवाल शादी के पहले आता ही है क्योंकि हर किसी को जानना होता है कि औरतों की चूट कितनी गहरी होती है दोस्तों देखा जाए तो जैसे पुरुषों का लिंग बढ़ती उम्र के साथ बढ़ता है वैसे ही औरतों की योनी बढ़ती उम्र के साथ गहरी होती जाती है अगर आपको औरतों की योनी गहरी पसंद है तो आपने औरतों की योनी बढ़ी करने के तरीके अपनाने चाहिए आपने आपके पती के योनी में हर रोज उनगलिया डालनी चाहिए जिससे आपके पत्नी की योनी चोड़ी और गहरी हो सकती है ज्यादा गहरी योनी से भी पुरुषों को मज़ा नहीं आता है इसलिए आज हम देखेंगे औरत की बुर कितनी गहरी होती है के बारे में जानकारी औरत की बुर कितनी गहरी होती है जब पुरुष अपने सेक्स पार्टरन को सेक्स करने के लिए उत्तेजित करता है तब पुरुषों का लिंग जैसे धीरे-धीरे खड़ा होता है वैसे ही लड़कियों की बुर्ध धीरे-धीरे गहरी होती जाती है उत्तेजित होने के बाद महिलाओं की योनी 5 सेकंड 6 सेंटी मीटर तक लंबी हो जाती है यह गहराई हर एक महिला की अलग-अलग हो सकती है सेक्स करते समय आपने लड़की के योनी से हमेशा अच्छा व्यवहार करना चाहिए क्यूंकि बहुत सारे पुरोश ऐसे होते हैं जो उत्तेजित होने के बाद महिला की योनी में विभिन प्रकार की चीज़े डालते रहते हैं दोस्तों आपने ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्यूंकि महिला की योनी पूरी तरह से समवेधनशील होती है अगर आप ऐसा व्यवहार करोगे तो लड़की को परेशानी हो सकती है अगर औरत की बुर बिल्कुल गहरी नहीं है तो आपने चिंता करने की कोई जरूरत नहीं है क्यूंकि ज्यादा योनी गहरी होने से भी आपको परेशानी हो सकती है ज्यादा गहरी योनी होने से आपका गर्भाशे छोटा हो जाता है इसलिए आपने आपकी योनी पर संतुष्ट रहना चाहिए पुलुशों का लिंग अगर पांच रिंग 6 इंच का रहा तो वह आसानी से महिलाओं को उत्तेजित और संतुष्ट कर सकता है बहुत सारे सेक्स कपल का मानना होता है कि लिंग बहुत ज्यादा बड़ा होना चाहिए और योनी बहुत ज्यादा गहरी होनी चाहिए दोस्तों ऐसा बिल्कुल नहीं होता है यह सारी बाते सिर्फ आपके मानने पर होती है इन सारी बातों को आपने भूल कर सेक्स करने पर कंसंट्रेट करना चाहिए बहुत सारे पुरुष अपने सेक्स पार्टन की योनी को गहरी कराने के लिए योनी में उंगलियां डालते रहते हैं दोस्तों उंगलियां डालने से अगर आपके सेक्स पार्टन को अच्छा लगता है तो आपने यह क्रिया बरकरार रखनी चाहिए